आज अति संवेदनशील बात बताने जा रहे हैं आप लोगों को, और ख़ास करके जो छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको तो निश्चित रूप से सुनना ही चाहिए। तरह तरह के लोग तरह तरह के विचार विमर्श अपने व्यक्त, अपने थॉट्स दिए, आप तक पहुंचा, आप सुने, समझे और अपने जीवन में उसको इम्प्लीमेंट किए। लेकिन इन सब चीज़ों के बाद मैं आज यह बताने जा रहा हूँ कि क्या सोच के पढ़ाई को करना है। पढ़ाई जो करना है, पढ़ाई में सफलता पाना है, अपने जीवन में कुछ खास काम करना है जिससे अपनी पहचान बने समाज में, इसके लिए क्या करना पड़ेगा। बस तमाम बातें हैं, लेकिन उन सब बातों को छोड़ करके मैं एक बात बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनेंगे, आ, निश्चित आपके जीवन में बदलाव आएगा और आप अपने सफलता को पालेंगे। आपको सोचना फ्रेंड्स ये है कि अगर हम ठीक गार्जियंस आपको पढ़ाई के लिए बहुत कुछ दिए, आप पढ़ना चाहते हैं, हर कुछ हर काम करना चाहते हैं, लेकिन आपको यह समझना है कि अगर आप स्टूडेंट्स लाइफ में दस साल हो या पाँच साल हो या दो साल हो, जब आप आफ्टर ट्वेल्थ और आफ्टर मैट्रिकुलेशन जब आप सीरियस होते हैं अपने करियर के प्रति, तब आपको लगता है कि नहीं मुझे बहुत मेहनत करनी है और विद इन टू और थ्री और five years we have to achieve my target, we have to achieve my goal because मेरी responsibilities will come on my shoulder. तो आपके कंधे पे बहुत सारी जिम्मेदारियां आने वाली है। इस डर से आपको लगता है कि नहीं मुझे कम समय में बहुत अच्छा काम कर लेना है। निश्चित रूप से अच्छा काम करना है, कम समय में सफलता पाने के लिए आपको एक चीज़ सोचना पड़ेगा। क्या सोचना पड़ेगा, एकदम ध्यान से सुनिएगा, ये आपके जीवन में एकदम बदलाव लाएगा और आप इसको समझ के हर काम सफल बना लेंगे। फ्रेंड्स, ये पांच साल अगर आप सुख करते हैं और ये पांच साल अगर आप मिसयूज करते हैं तो इसकी पनिशमेंट, इसकी जो परिणाम है वो आपको सत्तर साल इंटायर लाइफ आपको सफर करना पड़ेगा, भोगना पड़ेगा। अगर आप ये पांच साल अच्छे ढंग से, सही तरीके से अपने गोल के प्रति, अपने लक्ष्य के प्रति बिताते हैं और आप सफलता पा लेते हैं, तो आने वाले सत्तर साल आप खुश रहेंगे। और आप ही नहीं खुश रहेंगे, आपके साथ आपके फैमिली के जितने भी मेंबर्स हैं वो सारे के सारे खुश रहेंगे। बस आपके इस पांच साल के मेहनत से सत्तर और पचहत्तर, और जब तक आपकी इंटायर लाइफ है, hundred years, ninety years, eighty five years, ये सब दिन आपके फैमिली के मेंबर्स और आप खुश रहेंगे, अच्छे तरीके से जीवन सिस्टमेटिक ढंग से जिएंगे। अगर इस पांच साल को आप निगेटिविटी के साथ नकारात्मक दिशा में लगाएंगे, मिसयूज करेंगे, तो आप ही दुख में नहीं रहेंगे, आप ही कष्ट में नहीं रहेंगे, आपके साथ साथ आपके फैमिली के जितने भी मेंबर्स हैं वो सब कष्ट में रहेंगे। तो आप ही कष्ट में नहीं रहेंगे, आपसे ज़्यादा कष्ट आपके पेरेंट्स को होगा, आपके बच्चे रहेंगे, आपकी वाइफ रहेंगी, तो डिफरेंट जो मेंबर्स आपके फैमिली के हैं ना वो सब कष्ट में रहेंगे। इसलिए आपको यह बात सोच लेना है कि अभी आपको स्वयं निर्णय लेना है, मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं बस एग्जाम्पल दिया। आपको निर्णय लेना है कि आपको पाँच साल ऐस मौज के साथ बिताना है या अपने सकारात्मक विचारों के और परिश्रम के साथ बिताना है। अगर आप सकारात्मक परिश्रम के साथ बिताते हैं तो सत्तर साल इंटायर लाइफ सेवेंटी फाइव ईयर्स और सेवेंटी ईयर्स आप इंटायर लाइफ खुश रहेंगे, हैप्पी मोमेंट के साथ आपका निकलेगा। अगर नहीं तो फिर आपके entire life including all members of family will be into difficulties. उस वक्त कोई ऐसा नहीं होगा आपके पास कि आपको उस दिक्कत से, उस परेशानी से बाहर ला सकता है। आपको स्वयं सोचना है। You are the man to decide yourself because you are responsible, you are the maker of your future. आप अपने भविष्य के निर्माता स्वयं हैं, कोई दूसरा व्यक्ति आपके भविष्य को निर्माण करने नहीं आएगा, आपको खुद करना है, आपको खुद सोचना है। तो इससे निपटने के लिए बस एक यही तरीका है कि पाँच साल जीतोड़ मेहनत करनी है जीवन में और इन रेस्ट ऑफ लाइफ एकदम हैप्पी मोमेंट के साथ, हैप्पीनेस के साथ रहना है, खुशी के साथ रहना है।